डर्शल्वरी मीना की चलेल में आप सभी का स्वागत है है। जैसे कि आज बैशाखी इन अब बहुत का सअर्वत है कि बिहार, सांट क का साना करके मुठरीhery issues बअब बहुत चलते इन यह काफी तो जो बहुत सारे तत्व जो आपको हर तरह से फैदा करेगा और यह चने का सत्व में उहीं है इन के स्वेट में निरोग्य और ध्यान रखें रात को नहीं खाया जाता है दिन में घिया जाता है सप्तु तासिर इनका ठंड होता है तो चलिए बाकी समारी देखाते हैं आज हम बनाएगे दूद और दः से तो कर देते हैं साइठ और हम लिए हैं यह आधा कब दूद लिए हम आप अगर 4 लोग हैं तो 4 कब लिए और यह 1 कटोड़ी दः वह दोनों का अलग अलग हम बना क करके दिखाएगे आपको दूद का बनाएंगे हम चिनी के साथ दही का बनाएंगे सर्वत्थम सद्टू का गुड के साथ और दोनों में कार नीशिंग करने के लिए हम और हम दो काजू के बीजे, बिश म misin च जालता है। Mic झशर्व करते हैं और दूद्र learnt dem रहें चनी मिठास की अर्णिसरा हैं आप जयतना मिठ़ा पसंद करते हैं य। उतना ले सकते हैं, और इनी में हम डाल देंगे इलाइची जो छील करके इस तरह से, हम छील ले रहें, छील का उतार लिया है इनका, इस तरह से हम और जव का सत्व हम लेगे इनमे एक चमच, और एक चमच हम लेगे चने का सत्व, तो नव का मिश्रा बड़ाबर, अब हम इनको सर्वत बना लेते हैं, मिक्सी में, आप चाहें तो किसी पतिले में भी बना सकते हैं, मही से घट करके, तो हम इन में बना ले रहे हैं, अच्छे से, हम एक बार देख लेते हैं, तो देखिए, बहुत अच्छे से ये, मिश्रा अच्छे से गुल गए हैं, इसलिए मिक्सी में बनाए हैं, ताकि अच्छे से दब मिल जाए, ये दूद का सर्वत, तम दूद का गिलास में ही ले लेते हैं, इनको, तो देखिए, बहुत अच्छे से ये, तयार हो गए हैं, हम इनको कर लेते हैं, साइब, अब इनमें हम ले लेते हैं, दही, यदि हमारे नए दोस्ट फ्रेंड हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, शेर कर लेना, लाइक कर लेना, और हम ले लेते हैं, दही में सत् कि दो चमच लिए और जौ सब्रीम एक कंच लेंगे गए बोलीगा एक कंच क्यूंँ पुकि की जौ का सब्रीकृ मातया चारह में बाटते हैं बन लेता हैं तो हैे शथेुद्ध कर द्दमेंज रहेने हो एंशा हनाहीताए् ज़ाता हैं हीजी होता है ज़ो का दीच्षित गताया अगारारी कलाक्सूल जनने बन्हें तंदन बन्हें दालेते हैं तो देखिए बहुत ही बढ़िये बन कर तयार हुए है खुश्बू भी बहुत अच्छे आ रहे हैं हम ने लेते हैं इनके आगे रोटी चावल दाल सभी फेल है फुराव लेते हैं और दोनों को हम गानिसिंग कर लें एक सत्व और बना करके आपको दिखाते हैं अब हम तीसरा सत्व बनाते हैं इनमें कोई प्याग मर्चा नहीं डालेंगे सिर्फ नमक और जीरा से बनाएंगे तो हम चने के सत्व थोड़ा ज्यादा लेंगे तिन चमच लिए हैं चने का सत्व और एक चमच जोग का सत्व और इनमें हम डाल देंगे काला नमक एक छोटा चमच और हम बोतल से थोड़ी सी जीरा पावडर ले लेते हैं और सफेद नमक आधा छोटा चमच और एक निम्हू काट करके हम आधा निम्हू का जूस ले लिए हैं बहुत लोग के प्रसंद नहीं होते हैं कि हम मसालेदार या दही और जूस का पीए तो उनके के लिए हम साधे बना दे रहे हैं तो इस तरह से बनाएं तो उनके लिए हम यह रिदी वाले सब्सक्राइब लिए हैं तो वैसाखी में इस तरह से ही अई वहार का लोग सब्सक्राइब तो इस तरह से आज के दिन हम लोग सभी बिहारवाशी सत्तु का सर्वत तो एक काजु दूद में डाल देते हैं ये गुड़ वाले में हैं तो इसी किस्मिस और डाल देते हैं और कानिसिंग कर लिए अब नमक थोड़ी सी जहां पर जोग की सत्तु इस तरह से थोड़ी सी चने की सत्तु इस तरह से सत्तु को हूँ किस तरह से बनाएं एक दूद का गार्निशिंग किये हैं काजू और किस्मी से यह नमत इनमें न मिर्चा है न प्याज है बिल्कुल सादध है इस तरह से आप लोग भी बनाए और वैसाखी का धेर और सारे शूप का उनाए आप लोगों के साथ तो कैसा लगा हमारा यह करें लाइक करें पुराने दोस्त फ्रेंड हैं हमारे शेयर लाइक करना ना भूले शेयर लाइक करें बेल आइकन जरूर प्रेश कीजिएगा ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और भेट सारे सुथ काम नाए तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तो है कर लिए हाई यू